बहुत ही आसानी से कटिंग से ग्रो हो जाने वाले कुछ ऐसे महँगे Plants जिनको अगर आप मार्केट में ख़रीदने जाएँगे तो बहुत कॉस्टली पड़ेंगे, लेकिन घर पे अगर आप कटिंग के थ्रू लगाते हैं तो फ्री में आपको अनगिनत, अनकाउंटेबल ये plant मिल जाएँगे। इतने हो जाएँगे कि आप दूसरों को भी बांट सकते हैं। तो इनको कैसे कटिंग के थ्रू ग्रो करना है, ये कौन-कौन से plant हैं, मैं कुछ indoor plants और कुछ permanentplant सभी के बारे में बताऊंगी। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? Love for gardening में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो मैं अपनी फ्रेंड के यहाँ गई थी होली में, तो वहाँ से मैं कुछ कटिंग लेके आई हूँ। उनके पास बहुत अच्छे अच्छे plant थे, तो मैंने सोचा कि कुछ कटिंग्स ले चलती हूँ और फ्री में ही मैं इन्हें अपने घर में उगा सकती हूँ। अगर आप नर्सरी में इन्हें ख़रीदने जाएंगे तो ये बहुत महंगे मिलते हैं, और अगर आपको कहीं से छोटी सी कटिंग भी मिल जाती है तो बहुत ही ईजिली ये ग्रो हो जाते हैं। तो इनमें जो सबसे पहला plant है उस plant का नाम है कलांचो, और इसमें छोटे-छोटे फूल भी खिलते हैं गुच्छों में, और ये indoor plant है, थोड़ा महंगा मिलता है, ये डेढ़ सौ से दो सौ के बीच में ये plant मिलता है मोस्टली। लेकिन अगर आप छोटी सी भी कटिंग ले आते हैं, इवन इसका एक लीफ भी अगर आपको मिल जाता है तो आप इसे लीफ के थ्रू भी ग्रो कर सकते हैं। देखिए मैं आपको वीडियो में इसको दिखा रही हूँ। आपको क्या करना है, बस एक छोटी सी लीफ की आ, को लेना है और जो उसकी जो पोर्शन उसका स्टेम से अटैच होता है, बस उसको आपको उसी पोर्शन को मिट्टी में दबा देना है। इसके बाद ये बहुत ही तेज़ी से ग्रो करता है। ये सारे जितने भी plant मैं आपको बता रही हूँ इजीली ग्रो हो जाते हैं, इसमें आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। तो नंबर एक मैंने आपको बताया कलांचो। दूसरे नंबर पे जो plant आता है, अब चलिए उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो जो दूसरे नंबर का plant है वो है स्नेक plant. तो स्नेक plant में भी बहुत सारी वैरायटी आती है। कुछ एकदम डार्क ग्रीन होते हैं और उसमें येलोइश और वाइट कलर की बॉर्डर होती है। ये थोड़ा लाइट ग्रीन है। तो आपको हर तरह के स्नेक plant मिल जाएंगे। आ, मुझे लगता है इसकी वैरायटी बहुत ही ज़्यादा होती है। तो आपको क्या करना है कि बस उसकी, या तो अगर आपको उसकी एक लीफ भी मिल जाए तो भी वो आसानी से ग्रो होता है। मैंने आ, पिछले वीडियो में एक बार आ, गर्मी में ही बनाया था, तो मैंने आपको स्नेक plant की लीव को कट करके और उसको ग्रो करके दिखाया था। उसमें बल्कि दो बेबी Plants भी निकले थे, वो मैंने अपनी फ्रेंड को गिफ्ट कर दिया, नहीं तो मैं आपको दिखाती। इसके बाद ये है रियो, और ये भी कटिंग से ग्रो हो जाता है। इसके तो बहुत सारे बेबी plant होते हैं। ये सारे ही जैसे स्नेक plant है या रियो plant है, ये सब बहुत ज़्यादा बेबी plant प्रोड्यूस करते हैं। तो अगर आप एक कटिंग भी ला के लगा देते हैं तो फिर उसके बाद आपको फ्यूचर में कभी भी इन्हें खरीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बल्कि इतने हो जाएंगे कि आप देते देते थक जाएंगे। इसके बाद मैंने अजवाइन की कटिंग लगाई है और ये बहुत ही हेल्दी plant होता है। हमारे जो दिनचर्या होते हैं उसमें बहुत सारी पेट से रिलेटेड बीमारी होती है, उसके लिए अजवाइन का plant बहुत ही अच्छा होता है।
तो अगर आप चाहें तो इसे भी अपने गार्डन में लगा सकते हैं, बहुत ही अच्छा होता है और ये भी बहुत ही तेज़ी से ग्रो करने वाला plant होता है। लगाने का तरीका आप वीडियो में देख सकते हैं। मैं नीचे की जो पत्तियां हैं उनको रिमूव कर दे रही हूँ, जो स्टेम को मुझे मिट्टी के अंदर रखना है। तो जो लीव्स हैं उनको नीचे वाली हटा देना है। उसके बाद उस स्टेम को मिट्टी में दबाने दबा देना है। आप चाहें तो एक से डेढ़ इंच तक आप उसे मिट्टी में दबा सकते हैं। इसके बाद जो plant है वो है सिंगोनियम और ये भी इजी टू ग्रो plant है, बहुत ही अच्छे से ग्रो हो जाता है। ये जो plant हैं ये सभी indoor plants हैं, इनमें बहुत कम धूप की ज़रूरत होती है, लेस केयर की ज़रूरत होती है। मतलब आप महीने में एक बार इसमें थोड़ा सा वर्मी कंपोस्ट और थोड़ा सा नीम का खली डाल दीजिए और कम पानी में कम धूप में बहुत ही अच्छे से ग्रो करने वाले ये plant हैं। इनका जब रिज़ल्ट होगा कि इनकी क्या ग्रोथ है वो भी मैं आगे आप लोग के साथ शेयर करूंगी। इसके बाद जो plant आता है ये वैसे तो इसका एग्जैक्ट नाम मुझे नहीं पता है, पर इसको छिपकली plant कहते हैं, क्योंकि ये क्या होता है दीवारों पे ना एकदम चिपक सी जाती है और ऐसे रेंगते रेंगते पूरे दीवार को कवर कर लेती है, तो इसलिए मोस्टली इसको छिपकली plant भी कहा जाता है। बाकी इसका जो रियल नेम होता है वो मुझे नहीं मालूम, अगर आप लोगों को मालूम हो तो ज़रूर कमेंट करिएगा। इसके अलावा आप मनी plant ग्रो कर सकते हैं, कटिंग के थ्रू लग जाता है, बहुत ही इजी। उसके बाद आप चाहें तो जेड plant भी यूज़ कर सकते हैं, जेड plant plant भी कटिंग के थ्रू बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाता है। ड्रेसिना है, क्रेसुला है और इस तरीके के तमाम indoor plants होते हैं जो कटिंग के थ्रू बहुत ही आसानी से लग जाते हैं। जब भी आप कटिंग लगाएंगे, कटिंग लगाने के बाद पानी ज़रूर दीजिएगा। अभी मैं आपको permanentplant भी बताऊंगी, तो उसके पहले बस मैं थोड़ी सी केयर आपको बता देती हूँ। तो जब तक आपको छोटी छोटी सी ग्रोथ दिखनी नहीं शुरू हो जाती है तब तक आप इस पर पानी का स्प्रे करते रहिएगा। स्प्रे करने से जो कटिंग होती है वो फ्रेश बनी रहती हैं और जो मिट्टी की ऊपरी लेयर होती है वो एकदम ड्राई नहीं होनी चाहिए, हल्का सा मॉइस्चर मेंटेन रहना चाहिए और आपको डायरेक्ट सनलाइट में नहीं रखना है। वैसे भी ये indoor plants हैं तो आप ऐसी जगह रख सकते हैं जहां मॉर्निंग की एक से दो घंटे की सनलाइट यहाँ पे आए, इससे ज़्यादा सनलाइट बिल्कुल भी नहीं चाहिए plant को। अब चलिए कुछ permanentplant की बात करते हैं। तो आप इस मौसम में जो जितने भी permanentplant हैं, ज़्यादातर जैसे जो गर्मियों में ग्रो करने वाले होते हैं, उन सभी की कटिंग लगा सकते हैं। जिसमें वैसे March का महीना तो बहुत ही अच्छा महीना है कटिंग और ग्रो करने के लिए, या फिर आप फरवरी March या फिर बरसात का मौसम, ये दोनों ही मौसम permanentplant के लिए काफ़ी अच्छे होते हैं। तो आपको क्या करना है कि आप चाहें तो जो करी लीव के plant होते हैं उनकी स्टेम की कटिंग करके और आप उसको लगा सकते हैं, इसकी भी बहुत ही अच्छी ग्रोथ होती है और लेस केयर में बहुत ही अच्छी ग्रोथ करता है। और फिर ये तो हमारे किचन में भी यूज़ होता है, तो अगर आप एक बार लगा लेंगे तो उसके बाद फिर ये भी आपके पास काफ़ी समय तक रहता है। आप चाहें तो यहाँ पे मोगरा plant की भी कटिंग लगा सकते हैं। मोगरा plant की इतनी प्यारी खुशबू होती है जब उसमें फूल निकलते हैं और काफ़ी लोगों के पास तो होगा भी तो अगर आप चाहें तो उसको एक से दो दो से चार और बहुत सारे plant कर सकते हैं सिर्फ कटिंग के थ्रू। क्या करना है आपको, सिर्फ कटिंग काट लेनी है और उसके बाद ऐसी कटिंग लीजिए जो बहुत पुरानी ना हो और एकदम न्यू भी ना हो। तो आपको मीडियम ग्रोथ की कटिंग लेनी है और नीचे के सारे पत्ते हटा के कम से कम डेढ़ से दो इंच की जो स्टेम है उसको सॉइल के अंदर दबा देना है। मिट्टी आपको कैसी चाहिए, तो देखिए अगर आपके पास रेत है तो सिर्फ रेत का इस्तेमाल करिए, उसमें थोड़ी सी चाहें तो वर्मी कंपोस्ट मिक्स कर दीजिए और अगर आपके पास कोकोपीट है तो कोकोपीट भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इस टाइप की अगर आप सॉइल देंगे तो इससे जो रूट होते हैं वो जल्दी से डेवलप होना शुरू हो जाते हैं। अब चलिए बात कर लेते हैं नेक्स्ट plant की। तो जो permanentplant में अगर आप चाहें तो यहाँ पे गंधराज का भी कटिंग लगा सकते हैं, वो भी कटिंग से ग्रो हो जाता है। चंपा के plant, कनेर के plant, वो भी कटिंग से बहुत ही इजीली ग्रो हो जाते हैं। और अगर आप चाहें तो यहाँ पे हिबिस्कस plant की भी कटिंग लगा सकते हैं, वो भी बहुत ही अच्छे से ग्रो होती है। मैंने कुछ कटिंग्स लगाई हैं, जब उसका रिजल्ट निकलेगा तो मैं आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूंगी। तो हिबिस्कस plant की भी कटिंग आपको सेम ही लेनी है, ना पुरानी बहुत ज़्यादा और ना एकदम नई कटिंग लेनी है। नीचे की लीव्स को कट कर देना है और उसके बाद आपको एक से डेढ़ इंच तक या दो इंच तक की जो स्टेम है उसको मिट्टी के अंदर दबा देना है। जो हिबिस्कस plant की कटिंग होती है इसकी ग्रोथ में थोड़ा टाइम लगता है, क्योंकि आ, ये मैंने इसको ग्रो किया है कटिंग के थ्रू, तो लगभग डेढ़ से दो महीना, कभी-कभी ढाई महीना भी लग जाता है कटिंग को ग्रो करने में। तो आपको थोड़ा सब्र रखना होगा हिबिस्कस plant की कटिंग के साथ। बाकी जो जो मोगरा की कटिंग है वो तो एक से डेढ़ महीने में ही अच्छे से ग्रो हो जाती है और उसमें ग्रोथ भी शुरू हो जाती है। बाकी indoor plant जो मैंने बताए हैं ये तो हफ्ते से दस दिन में ही आपको ग्रोथ दिखाना शुरू कर देंगे, लेकिन सिर्फ एक हिबिस्कस का plant होता है तो उसमें थोड़ा सा आपको पेशेंस की ज़रूरत होगी। तो सारे plant की जो कटिंग होती है उसको किस तरीके से लगाना है और उसकी सॉइल कैसी होगी वो भी मैंने आपको बताया है। शेडी एरिया में रखना है जब तक आपको plant की ग्रोथ अच्छे से ग्रो होते हुए ना दिख जाए। मैं permanentplant की बात कर रही हूँ क्योंकि permanentplant की जब ग्रोथ थोड़ी हो जाती है, उनकी एक से डेढ़ इंच तक की ग्रोथ शुरू हो जाती है, फिर आपको उसको धीरे धीरे थोड़ा सनलाइट देना होगा। जैसे स्टार्टिंग में आप दो से तीन घंटे की सनलाइट दें, फिर उसके बाद चार घंटे की, पाँच घंटे की, और फिर गर्मियों में छः से पाँच से छः घंटे की सनलाइट आप दे सकते हैं plant को। पानी का ज़रूर ध्यान रखें, स्प्रे करते रहें और सॉइल को मॉइस्चर मेंटेन रखें। ऐसा भी ना हो कि सॉइल बहुत सौगी रहे और ऐसा भी ना हो कि ड्राई रहे, क्योंकि अगर मिट्टी ड्राई रहेगी तो आपकी जो कटिंग है वो सूख जाएगी और अगर ज़्यादा गीली रहेगी तो वो नीचे से सड़ जाएगी। तो इस चीज़ का आपको ध्यान रखना होगा, फिर आपकी सारी कटिंग बहुत ही अच्छे से ग्रो करना शुरू कर देगी। तो कैसा लगा मेरा आज का ये वीडियो मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और plant से रिलेटेड अगर कोई भी क्वेश्चन आपके माइंड में है तो आप कमेंट के थ्रू मुझसे बात कर सकते हैं। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।